हाथरस में हुई गैंगरेप के बाद पीड़िता की मौत के मामले ने देश भर में एक बार फिर से महिला अपराधों पर बहस शुरू कर दी है। यूपी के हाथरस में चार लोगों द्वारा 14 सितंबर को गैंगरेप के बाद पीड़िता का सफ़र कल दिल्ली के सफदरगंज अस्पताल में खत्म हो गया। महिला अनुसूचित जाति समुदाय से है, जबकि सभी चार आरोपी उसी के गाँव के रहने वाले एक तथाकथित उच्च जाति से हैं। 19 साल की लड़की के साथ पहले तो आरोपियों ने गैंगरेप किया और उसके बाद वह इस बारे में किसी को कुछ बोल ना सके, इसलिए उसकी जीप काट दी गई। इतने में भी जब उन दरिंदों का मन नहीं भरा तो उसके साथ मारपीट कर उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी और उसको वहीं मरने के लिए छोड़ दिया। Aligarh Muslim university medical college में उसका इलाज चल रहा था, जहाँ वह तेरह दिनों के लिए वेंटिलेटर पर थी। सोमवार को ही पीड़िता के इलाज के लिए उसको सफदरगंज अस्पताल में शिफ्ट कर दिया गया, जहाँ कल लगभग तीन बजे के आसपास उसने अपना दम तोड़ दिया। हालाँकि अब इस मामले में पुलिस पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। पीड़िता के भाई का कहना है कि पुलिस ने पहले ही इस मामले को इतनी गंभीरता से नहीं लिया और घटना के दस दिनों बाद भी किसी को गिरफ़्तार नहीं किया गया, बल्कि गैंगरेप की धारा भी बहुत दिनों बाद दबाव पड़ने पर साथ जोड़ी गई। बता दें कि अब इस घटना के बाद योगी सरकार की कानून व्यवस्था एक बार फिर से कटघरे में लाकर खड़ी कर दी गई है। कल पीड़िता की मौत के बाद ट्विटर पर राजनेताओं से लेकर कई फिल्मी सितारों ने अपना दुख व रोष प्रकट करना शुरू कर दिया। विपक्ष द्वारा इस पूरे मामले पर पीएम मोदी की चुप्पी पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। पर यहाँ सवाल ये भी उठता है कि प्रशासन और सरकार की तमाम कोशिशों के बाद भी रेप जैसी संगीन जुर्मों पर काबू नहीं पाया जा सकता क्या? क्या ऐसे लोगों को कानून का जरा भी डर नहीं रह गया है? आज पूरा देश मनीषा के लिए इंसाफ मांग रहा है, लेकिन क्या हमारी कानून व्यवस्था और हमारा समाज ऐसा नहीं बन सकता जहाँ ऐसा घटिया अपराध करने की किसी की हिम्मत ही ना हो? प्रशासन ने परिवार को 10 लाख का मुआवजा देने का ऐलान तो कर दिया है, लेकिन क्या किसी की जान और स्वाभिमान की कीमत लगाई जा सकती है? यह एक बड़ा सवाल है। ऐसे ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Shaam Plus. और हमारी खबरों की अपडेट पढ़ने के लिए विजिट कीजिए हमारी website www.aajshaamplus.com।